नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल STARTIQmodernhistory में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके लिए इतिहास विषय पर 50 मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न लेकर आए हैं। दोस्तों, हम आपसे निवेदन करते हैं कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा प्रयास कैसा रहा इसके लिए अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है दयाराम साहनी ने। किस प्राचीन शासक ने संथारा लेकर जैन धर्म में उपवास के द्वारा शरीर त्याग करना कर दिया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है चंद्रगुप्त मौर्य। अगला प्रश्न है, तराइन का प्रथम युद्ध किन राजाओं के मध्य लड़ा गया था? तो दोस्तों ये युद्ध मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में लड़ा गया था। अगला प्रश्न है, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किसने किया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है मुर्शिद कुली खां। अगला प्रश्न है, विधवा विवाह कानून कब बना? तो दोस्तों ये कानून अठारह सौ छप्पन ईस्वी में बना। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? तो दोस्तों ये नीति पहली क्रांति के बाद अठारह सौ अट्ठावन में अपनाई। दोस्तों अगला प्रश्न है, इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सात वर्ष। इंग्लैंड में गृह युद्ध सात वर्ष चला। अगला प्रश्न है, आर्य भारत में कहाँ से आए थे? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है केंद्रीय एशिया से। अगला प्रश्न है, रामायण एवं महाभारत की रचना किस काल में हुई थी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है आर्य काल में। अगला प्रश्न है, गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? माफ कीजिए, गुप्त साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? दोस्तों इसका सही उत्तर है समुद्रगुप्त। दोस्तों अगला प्रश्न है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी? तो इसका सही उत्तर है हेमचंद्र विक्रमादित्य और बैरम खान के बीच। तो दोस्तों हेमचंद्र विक्रमादित्य तो उनका पूरा नाम था, लेकिन इतिहास में ज्यादातर हेमू नाम से जाने जाते हैं ये। अगला प्रश्न है, मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है अफगानिस्तान का। अगला प्रश्न है, मस्तानी किस शासक की प्रेयसी प्रेयसी थी यानी प्रेमिका थी? तो दोस्तों मराठा शासक बाजीराव पेशवा की प्रेयसी थी। अगला प्रश्न है, किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम बिहार प्रदेश को जीता? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला प्रश्न है, किस शहर में अंग्रेजों ने मुगल काल में सर्वप्रथम अपने कारखाने स्थापित किए? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सूरत में। अगला सोलह नंबर प्रश्न है, पहली सहायक संधि कौन सी थी? तो दोस्तों पहली सहायक संधि निजाम संधि थी। अगला प्रश्न है, किसे कर्नाटक संगीत का पितामह कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है पुरंदर दास। अगला प्रश्न है, प्रथम चीनी यात्री किनके काल में भारत आया था? तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में। अगला प्रश्न है, किस मुगल शासक को प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है शाहजहां। दोस्तों, आपको यहाँ बता दें कि लाल किला, ताजमहल जैसे बहुत सी इमारतें शाहजहां ने ही बनवाई थी। अगला प्रश्न है, सिख समाज के अंतिम गुरु कौन थे? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है सिख समाज के अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह थे। अगला प्रश्न है, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न है, गांधार शैली की चित्रकला का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? तो दोस्तों, इसका सूत्रपात महायान संप्रदाय द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, ताजमहल की डिजाइन किस वास्तुकार ने तैयार की थी? तो दोस्तों, अगला प्रश्न है, उस्ताद ईसा ताजमहल की डिजाइन किस वास्तुकार ने तैयार की थी? इस प्रश्न का उत्तर है उस्ताद ईसा। अगला प्रश्न है, बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार कौन था? तो दोस्तों, बौद्ध कल्कि को अपना अगला अवतार मानते हैं। अगला प्रश्न है, सम्राट अकबर ने फतेहपुर सीकरी में किस महल का निर्माण करवाया था? तो दोस्तों, उस महल का नाम है पंचमहल। अगला प्रश्न है, कुतुब मीनार के पास स्थित लोह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? तो दोस्तों, ये स्तंभ चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था। अगला प्रश्न है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? तो दोस्तों, स्वामी दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, इबादत खाना किसने बनवाया था? तो दोस्तों, बादशाह अकबर ने इबादत खाना बनवाया था। अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? तो दोस्तों, रजिया बेगम भारत की प्रथम महिला शासक थी। अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो दोस्तों, टीपू सुल्तान मैसूर का शासक था। अगला प्रश्न है, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुगल आक्रमणकारी कौन था? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है मोहम्मद बिन कासिम। इसने राजा दाहिर पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय साम्राज्य किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। मौर्य साम्राज्य ही इतिहास का प्रथम संगठित साम्राज्य था। अगला प्रश्न है, किस किस समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? दोस्तों, ये गुरु गोविंद सिंह की समाधि के कारण माना जाता है। ये महाराष्ट्र के नांदेड़ में स्थित है। अगला प्रश्न है, किस विख्यात सोमनाथ मंदिर को, माफ कीजिएगा, अगला प्रश्न है, विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है महमूद गजनवी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है अजंता की गुफाएं। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो दोस्तों, सिंधु घाटी के लोग पशुपति की पूजा करते थे। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक किसके धार्मिक ग्रंथ हैं? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है बौद्धों के। त्रिपिटक बौद्धों के धर्म ग्रंथ हैं। अगला प्रश्न है, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? तो दोस्तों।
पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 में हुई थी। अगला प्रश्न है, मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के बाद मानी जाती है? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है पानीपत की प्रथम लड़ाई के बाद। अगला प्रश्न है, मुगल वंश की स्थापना भारत में कब हुई? तो दोस्तों, मुगल वंश की स्थापना भारत में 1526 में हुई। अगला प्रश्न है, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? तो दोस्तों, प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह को लड़ा गया। अगला प्रश्न है, बक्सर का युद्ध कब आरंभ हुआ था? तो दोस्तों, बक्सर का युद्ध सत्रह ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? तो दोस्तों, जैसा हम ऊपर भी बता चुके हैं, दिल्ली का लाल किला शाहजहां ने बनवाया था। अगला प्रश्न है, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? तो दोस्तों, शिवाजी के शासन में पेशवा मुख्यमंत्री को कहा जाता था। अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फ़िल्म कौन सी थी? तो दोस्तों, भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फ़िल्म थी झांसी की रानी। अगला प्रश्न है, वियना सम्मेलन कब हुआ था? तो दोस्तों, वियना सम्मेलन 1815 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, किस देश को यूरोप का मरीज़ कहा जाता है? तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है, तुर्की को यूरोप का मरीज़ कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जर्मनी का एकीकरण कब हुआ पूरा हुआ था? तो दोस्तों, अठारह ईस्वी में जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ। अगला प्रश्न है, एक्ट ऑफ़ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ? दोस्तों, इसका सही उत्तर है 1707 में। अगला और इस सीरीज़ का अंतिम प्रश्न है, बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? तो दोस्तों, ये बोल्शेविक क्रांति सन 1917 में हुई थी और ये रूस में हुई थी। तो दोस्तों, इसके साथ ही 50 प्रश्नों की ये सीरीज़ पूरी हुई और हम आपसे एक बार फिर निवेदन करते हैं कि इस सीरीज़ के बारे में अपनी राय दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसे अपने मित्रों के साथ शेयर करें। नमस्कार, आपका दिन शुभ।